बले आदमी की भलमनसाहत होती है हरी बरी चीजों को देखकर खुश हो जाता है और साम बिच्चू जैसी चीजें देखता है तो जीब डर जाता है अब अगर साम बिच्चू को हरा बरा दिखा के हिमाले टाइप कीवर्ड में लपेट कर 36 साल में एक बार जैसा रेंडम आकला दे दिया जाए तो भला आदमी तो निहाल हो जाएगा पर निहाल होकर क्या करेगा सबको वो चीज दिखाएगा यहीं से शुरुआत होती है सोशल मीडिया के एक जूट की क्या दावा किया जा रहा है इस बार साहाब की तरह दिखने वाली एक बनस्पती है बनस्पती की फ जंगा थी, मतलब कद्दू का फूल है, फिर लगा नहीं, सब लोग इतने प्यार से फैला रहे हैं, तो चेक करना तो बनता है, शुरू हुई ललन टॉप की परताल, गुगल पर रिवर्स एमेज सर्च किया, नजर पड़ी घुम्मीगुमी.com पर, वहाँ ये तस्वीर थी, क अब तक ये पक्का हो गया था, कि ये कोई दोडला पौधा नहीं है, कमरू नाग के रास्ते में मिल रहा है, मतलब आम है, इंटरनेट पर तलाशा तो एक शब्द मिला, कोबरा लिली, खोजा तो ऐसे ही पौधे मिले, पता लगा खतरनाग पौधा है, छोटे मोटे कीड़ मकोडे खा लेता है, ये भी पता लगा कि सेक्स बदलता है, अपना लिंग चेंज करता है, पहले बच्मन में ये मेल पौधा होता है, बाद में फीमेल पौधा हो जाता है, लेकिन इसमें वो साब जैसी धारिया नहीं मिली, जिसकी हमें तलाश थी, थोड़ा और खोजा, त स्ट्रिप्ड मतलब वो धारिदार, दुर्लवाली बात का क्या सच है, ये भी जान लीजिए, दुर्लवाली बात को तलाशा तो दाहिंदू की 2017 की खबर मिली, पता लगा नीलगीरी के जंगलों में कोब्रा निली के पौधे 84 साल बाद मिले हैं, आखरी बार 1932 में दिखे फिर 2017 में मिले, इसे नीलगीरी के हिसाब से बड़ी खोज माना गया था, क्या है नतीजा परताल का, ये कोई नागपुष्प नहीं स्ट्राइब कोब्रा लिली है, ये दावे में कहे अंसार दुरलब नहीं है, ये जरूर है कि मुश्किल से मिलता है, सिक्किन की तरफ मिलत है, जून-जुलाई में खिलता है, बाकी इलाकों में कम मिलता है, हमारी परताल में इस तस्वीर के हिमाले में 36 साल बाद मिलने वाली बात फर्जी निकली, अगर आपके पास भी कोई बात पहुचती है, कोई तस्वीर, वीडियो, खबर, जिसको लेकर आपको संदे है कि य गाइट पर है ना, तो न्यूज का ख्याल करो, सबसे पहले इंस्टाल करो